बच्चों, आज हम अध्याय एक वास्तविक संख्याएँ के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम आर्टिकल यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के बारे में देखेंगे। इसमें आप सभी को एक समीकरण दिख रहा है जिसमें चर ए, बी, क्यू, आर का उपयोग किया गया है और जहाँ पर चर आर का मान जो है बी से कम होना चाहिए। यहाँ पर ए क्या है? ए को हम भाज्य कहते हैं, बी को भाजक कहते हैं, क्यू को भागफल कहते हैं, आर को शेषफल कहते हैं। यहाँ पर बच्चे देखेंगे हमने एक उदाहरण लिया है सत्रह बराबर छः गुणे दो धन पाँच। इसका मतलब ये होता है कि जब हम छः का भाग सत्रह में देते हैं तो शेषफल हमको जो पाँच मिलता है, तो पाँच यहाँ पर क्या है? शेषफल, और छः क्या है? भाजक, और दो क्या है? भागफल, और सत्रह क्या है? भाज्य। ये छात्रों के लिए होमवर्क है। इसमें हमने ए और बी का मान दिया हुआ है और हमको क्यू और आर का मान ज्ञात करना है। इस क्वेश्चन को नोट करिए और हम इसमें बी का भाग ए में दे करके भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे। अब हम यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम की विधि द्वारा HCF highest common factor निकालने की विधि ज्ञात करेंगे, समझेंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि जैसे जो यूक्लिड लेमा दिया है सी बराबर डी क्यू प्लस आर, तो जब हम डी का भाग सी में देते हैं तो भागफल क्यू आता है और शेषफल आर आता है। यदि आर का मान जीरो है तो यहाँ पर डी जो है एच सी एफ होगा, और यदि आर का मान जीरो नहीं है तो हम डी और आर पर यही प्रक्रिया दोहराएंगे। ये आप कुछ क्वेश्चन नोट कर लीजिए, ये आपको करना है और एक उदाहरण द्वारा हम इसको समझाते हैं। यह एक उदाहरण है जिस पर हम एच सी एफ ज्ञात करने की विधि को समझेंगे। यहाँ बच्चे देखेंगे कि हमने एक बारह हजार पाँच सौ छिहत्तर भाज्य संख्या ली है और भाजक संख्या चार हजार बावन ली है। तो जब हम चार हजार बावन का बारह हजार पाँच सौ छिहत्तर भाग देते हैं तो भागफल तीन प्राप्त होता है और शेषफल चार सौ बीस प्राप्त होता है। तो हम यहाँ देखते हैं कि जो चार सौ बीस है वह जीरो के बराबर नहीं है, इसीलिए हम यह प्रक्रिया को फिर से दोहराएंगे और चार सौ बीस का जब चार हजार बावन में भाग देते हैं तो भागफल नौ आता है और शेषफल जीरो नहीं आता है। यह दो सौ बहत्तर जो है चूंकि जीरो नहीं है तो इस प्रक्रिया को फिर से दोहराएंगे और दो सौ बहत्तर का चार सौ बीस में भाग देंगे और भाग शेषफल जो है एक सौ अड़तालीस आएगा। यहाँ एक सौ अड़तालीस जो शेषफल है वो अभी जीरो नहीं है, इसलिए इस प्रक्रिया को फिर दोहराएंगे और एक सौ अड़तालीस का दो सौ बहत्तर में भाग देंगे और हमको शेषफल एक सौ चौबीस प्राप्त होगा।
अभी फिर शेषफल ज़ीरो नहीं है, इसलिए इस प्रक्रिया को फिर दोहराएँगे और हमको 124 का 148 में भाग देते हैं और हमको शेषफल 24 प्राप्त होता है। अब हम देखते हैं कि यह प्रक्रिया फिर से दोहराना पड़ेगी क्योंकि अभी ज़ीरो शेषफल नहीं प्राप्त हुआ है और 24 को जब हम 124 में भाग देते हैं तो शेषफल हमको 4 प्राप्त होता है। अभी भी शेषफल ज़ीरो नहीं है, इसलिए फिर प्रक्रिया को दोहराएँगे और हम 24 में जब 4 का भाग देते हैं तो शेषफल ज़ीरो आता है। अब चूँकि यहाँ शेषफल ज़ीरो आ गया है तो यहाँ पर भागफल भाजक जो है एच सी एफ कहलाएगा, अतः इस क्वेश्चन के लिए एच सी एफ का मान 4 होगा। यहाँ पर नोटिस करिए कि यहाँ पर हमने भाजक और भागफल के जो पेयर हैं इनके सबके एच सी एफ जो हैं 4 होंगे। इनको आप करके चेक करके देखेंगे कि यहाँ पर भाज्य और भाजक इन फैक्टर्स को हमने यूज़ किया है और इन सारे के एच सी एफ जो है 4 के बराबर होंगे। इनको आप करके चेक करेंगे। इसमें हमने तीन क्वेश्चन आप छात्रों के लिए लिखे हैं। इनमें हमको सभी तीनों क्वेश्चन में एच सी एफ ज्ञात करना है। इन बच्चों को नोट करें और इसको कोशिश करने की कोशिश करें। यहाँ बच्चे देखेंगे कि यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन लिया है जिसमें यह शो करना है कि जो इवन पूर्णांक संख्या होती हैं वो टू क्यू के रूप में होती हैं और विषम पूर्णांक संख्याएँ जो होती हैं वो सब टू क्यू प्लस फॉर्म के रूप में होती हैं। तो इसको हमको सिद्ध करना है कि एक संख्याएँ पूर्णांक संख्याएँ धन पूर्णांक पूर्ण संख्याएँ टू क्यू फॉर्म में कैसे होती हैं और विषम पूर्णांक संख्याएँ टू क्यू प्लस वन के रूप में कैसे होती हैं। यहाँ पर देखें हम यूक्लिड प्रमेयिका से, यूक्लिड प्रमेयिका में हमने एक समीकरण पढ़ा है ए बराबर बी क्यू प्लस are. अब यदि हम मान लेते हैं कि बी का मान दो, तो क्या हो जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा टू क्यू प्लस आर. अब यहाँ पर आर का मान जो है बी से कम होना चाहिए, तो इसलिए ए आर के मान क्या हो सकते हैं, या तो जीरो होगा या एक होगा। अतः एक बराबर कितना हो जाएगा टू क्यू, टू क्यू, क्योंकि यदि आर का मान जीरो लेते हैं, और ए का मान क्या हो सकता है टू क्यू प्लस वन यदि आर का मान एक लेते हैं। अब यहाँ पर छात्र देखेंगे कि हमको यहाँ पर ये शो करना है कि कोई भी विषम पूर्णांक संख्या फोर क्यू प्लस वन और फोर क्यू प्लस थ्री के रूप में होगी। तो यहाँ पर हम यूक्लिड प्रमेयिका से क्या समीकरण लेंगे, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब यहाँ मान लेते हैं कि बी बराबर चार लेते हैं तो क्या होगा, ए बराबर four Q plus R. R का मान चार से कम होना चाहिए, इसीलिए आर का मान जीरो एक दो तीन हो सकते हैं। तो हमको आर का मान एक जीरो एक दो तीन लेने पर हमको ए का मान क्या संभव हो सकता है, four Q, four Q plus one, four Q plus two और फोर क्यू प्लस थ्री, जहां पर क्यू क्या है, हमारा भागफल है।
यहाँ पर छात्र देखेंगे कि हमने यहाँ पर देखा है, एक समीकरण लिखा हुआ है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और एलसीएम दोनों का गुणनफल उस संख्या के बराबर आता है। तो यहाँ पर एक उदाहरण के द्वारा समझाया गया है। सबसे ये संख्या जो लिखी है, इसको जो प्राइम लोएस्ट फैक्टर्स होते हैं उनके गुणनफल के रूप में लिखा गया है। इसमें हम एचसीएफ और एलसीएम दोनों का गुणा करते हैं तो वह संख्या के बराबर होती है। जिस ये हमको उदाहरण दिया हुआ है, आपको ये करना है क्वेश्चंस जिसमें दो संख्या दी हैं, उनके एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात करेंगे और उनका गुणा करेंगे तो वह जो है उन दोनों संख्याओं के गुणनफल के योग के बराबर आती है।